अगर आप पहली बार हमारा यूटूब चैनल देख रहे हो जो प्लीज सब्क्रेस्टन जरूब करें और गंटी पे क्लिक जरूब करें लिए शिलिंग फेर लिए जल गया था इसका जलने का कारण रहता था कि अगर्ण पवंड कर लगा दिए थिए तो यह लोग 3.5 का केफिसेटर लगा देजाता है इसके अंदर यह होगा था किसी कारण से यह जल लाता है कस्ट्रमन बताया तक दो दिन पहले ही लगाया था इसके बाद में यह जल गया यह मेरे पास में हाथ की वेंटिंग की मसीन है जो 2001 में लगाया था मैंने अब तक को इसको कामे ले रहा हूं यह स्ट्रेटिंग कोईले बंद रही है स्ट्रेटिंग की इसके अंदर 37 गेज है और 12 कोले है और 12 रेनिंग की है इसके अंदर रिवेंट करने से पहले मैं ने उसके टेंग गिंती किया था उसक्ता गेज था वह सब दिखा था इसके अंदर बारा इंटू बारा का यह इस्ट्रेटर है पंखा रिवेंट करने के बाद ने के बाद ने के सही तरीचे से लगाए असा नहीं हो कि कभी बविशी के अंदर जब भी एक अगड़ आप पंखा कोड़ने और बंद करने की टाइम ही है कपसे अगर ने हुद को प्रोपर लगाया अपस्के जुछ को करता को इसा कट करक 500 बार तैह कि हम लोग प्र एकापर के सब द्यारा जाता है। क्योंकि कट एसके करने करता है जब रिवाद कर देद्धारा है कबही कबर होता है ऐसा बहुत कम संस होता है लेकिन उज़ाता के बार तो प्रसानी भी होती है जिस पर का ध्यान भी रखे कि पर यह कैप लगाते टाइम टूटे नहीं यह मेरा स्टाइटिंग के बाद में रणिंग में कम्प्रिट कर दिया वीडियो लंबा हो गया इसके लिए मैंने ब आपको मैं बाता देता हूं यह 37 गेज से रिवेंड हो रहा है और बारा इंटू बारा की कोले है इसकी स्टाइटिंग कोले है वह 309 बेटन है यह कि इस टेप से आपको कम्प्लीट लगाना है मैंने पांच नमबर पेफर का यूज किया इसके अंदर जो रिवाइंड पैपर होता है वो पांच नमबर है आप साते हो दो बले इसाफ नमर भी लगा सकते हूँ कैप परनाने के लिए यह आपका कंप्लीट है इसके कहीं भी जैसे बाई रिवाइन करते हूँ इस टेम बाई टू भी जादा कभी वो रोल के अंदर फ़र जाता है इसकी विज़ेश्ट कूटा है यह मैंने इसके शार क्नेक्षन निकल रहे हैं लो रन्निं के लो इस्टर इंग के बलेक वाइऊर लगाइं गेँगे और रनिंग के अंदर डेड वायत ताकि आपसाने से बाद से बी पता लग जाएगा इसार और निकलने से फाईदा यह वह उता है कि कई बार रुटर से देड कोई कोमन्ट बार करके तीन बार भी निका सकते हो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है वो कैसे निकलते हैं वो नेक्टे में आपको ये वीडियो अलेक्टर बना दूँगा आपकी मसीन से भी एक स्याफ सुसरी ये रिमेंड होती है मैं दोजार एक से ये मसीन काम में ले रहा हूं को प्रॉब्लम नहीं है मेरे को एक सिरुप ये मेटर खराब हो गया इसका दूसरा कोई टर्बल नहीं है इसके अंदर बाहर को एक दूम कंप्लीट उसका बानिश निकल दे फिर आपको वापिस चाहिक करके लगाना है ऐसा नहीं हो को बिना बानिश अठाए आपको नहीं कर मार दोगे रहे ये चाहिए नहीं सलेका ये बाहर टूट गया है और ज्यादा खैसे भी नहीं नहीं तो टूट गया ये बीच में जॉइंट लगा है आपको ये मेरा कम्प्रीट हो गया ये बीच में कनेक्शन तूट गये थे ये टोल के अंदर फच जाता है कोई भी इसी कार्ण से तूट रहे थे इसके लिए दो जॉइंट हो गया इसके अंदर अगर आप हमारा अप्ताली बार सब्सक्राइब देख रहे हैं तो प्लीस सब्सक्राइब जूरू करें और गंटी पर क्लिक जूरू करें वीडियो को पुरा देखें ताकि आपको उससे जानकारी लग जाई है नए टेक्निशन को यह देखने से फाइदा होगा कि आपको कैसे रिवाइंड करना किया है कि अब को शीक तरके से इसके अंदर के अंदर फसा दें ताकि अंदर से नहीं को आपको बीज़ जब यह बाने से इसको काम में लेने की दूसरी बार रिपएर करेंगे उस टेम में यह बहूत सारी चमसी आती है कुल नहीं ठीक लें ज्लिट आहां अजाने इसको नहीं पावन इज़े है, अजय को जुड़ा। यह घान के कानेक्षन नगाल देना है , सबमेट के जिए नगाल देना है एक तुम इजी है कोई प्रॉब्लम नहीं है उसकी में आपको इपार रॉनिंग बता देता हूं यह कितना में का यह यह वन पॉइंट यह वन पॉइंट तीन है में का यह वन पॉइंट तीन है यह कोई है यह वारा कोई है यह बारा कोई का स्ट्राटर है इसकी बैंडिंग जो यह रनिंग है चाहते हैं शाच दस लगए है और स्ट्राटर नवे लगए है मैं इस पे से वांडिंग भी इतनी निकली थी मैं यह पहला वांडिंग हुआ ता इसकी गंती की और वाफी से अब टांस्ट लगा जिए मुनें यह यह नोर्मल है यह बासर जीरो एक और बासर जीरो दो का बै दे देता हुआ एक पार शुराट के अंदर जानी सेगे इस बात कर द्यान ड़के आप यह प्रक्रिया आसानी है कोई इतना बड़ी कोई वेज़ी नी वेज़के अंदर पहले बाल अगार हमारा चैनल देख़ों अपली सब्सक्रेशन जरू करें गंटी पे क्लीक जरू करें यह असानी से सही तरीके से आपको वाइनिस कर लेना है वो पतला हुए यह वैसे जाड़ा वाइनिस नी लगाए इस पर कभी द्यान रखें साथने स्लोट के अंदर यह सही तरीके से तकी पीवी सी और इसके बीच में पकड़ बन जाए कंप्रिट है यह मार फेंड इतने ट